नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने परिवार SSC adda247 पर। मैं हूं शानू रावत, आप हैं मेरे साथ में chsl 2024 पर कंप्लीट डिस्कशन करने के लिए। ये एक वीडियो आपके लिए इनफ होगी, हर एक पॉइंट पर हम बात करने वाले हैं, भले ही बात आपकी Age पर हो, Exam Pattern पर हो, सैलरी पर हो, Promotion पर हो, Strategy पर हो। तो कुल मिलाकर के chsl 2024 जिनके लिए आपकी ऑनलाइन एप्लीकेशन जो शुरू हो चुकी है, आपकी फॉर्म डेट रही है एट्थ ऑफ अप्रैल, यानी एट्थ ऑफ अप्रैल से आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हो चुके हैं। ये आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू होने थे थर्ड ऑफ अप्रैल से, लेकिन ये चार पाँच दिन डिले हुए, बट आपके सामने notification आ चुका है। अच्छी खासी संख्या में आपको जो है वैकेंसीज देखने को मिली है। तो चलिए आज की इस बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो पर बातचीत करते हैं। ये वीडियो पूरा देखने के बाद शायद आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ टिप्स भी बताने वाला हूँ Strategy के अंदर ही, जिनसे कि आपकी जो तैयारी है वो बूस्ट होगी और काफ़ी कुछ आपको जो है यहाँ से सीखने को मिलने वाला है। देखिए, सबसे पहली बात, यदि मैं आपसे chsl पर बात करता हूँ तो सबसे पहले एग्जाम डेट वगैरह पर बात कर लेते हैं। ये एक ही वीडियो आपके लिए कंप्लीट इंफॉर्मेशन देने जा रही है। जैसे कि सबसे मेन चीज़ आपके लिए कुछ डेट्स क्लियर होनी चाहिए। जैसे कि आपको क्लियर है कि आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन शुरू हुए हैं वो आपके एट्थ ऑफ अप्रैल से शुरू हुए हैं। जो आपकी last date of online application है वो है आपकी सेवन्थ ऑफ मई की शाम को 11 बजे तक। <clears throat> इसी के साथ आपका जो टीयर फर्स्ट कंडक्ट कराया जाएगा वो आपका जून जुलाई 2024, यानी कि मैं सही मायने में बात करूं तो जुलाई में आपका होगा। और टीयर टू की जो आपकी डेट है वो सितंबर जो रखी गई है, ठीक है, एज पर notification. चलिए, ये आपको डेट्स वगैरह सब क्लियर है और उम्मीद ये करता हूं कि आप में से अधिकतर डियर स्टूडेंट्स ने अपनी जो ये <clears throat> online application की फॉर्मेलिटी ये भी पूरी कर दी होगी। वेल, थोड़ा सा और डिटेल में बात करता हूं। जब भी कभी बातें chsl की आती है तो आपको मालूम है कि मिनी सीजीएल हम यहां पर इसको बोलते हैं, क्योंकि बिल्कुल जो आपकी सीजीएल का पैटर्न है वही आप यहां पर chsl में देखते हैं। प्लस जो भी सीजीएल वाले एस्पिरेंट्स होते हैं वो सभी chsl भी अप्लाई करते हैं। तो काफी बढ़िया कंपटीशन अपने को यहाँ देखने को मिले जाता है। तो अब की बार जो वैकेंसीज आपको देखने को मिली, काफी बढ़िया Vacancy आपको मिल गई है। 3712 पोस्ट आपको जो देखने को मिली है, जो कि notification में अनाउंस हुई है। ये पोस्ट थोड़ा बहुत बढ़ भी सकती है, ऐसी उम्मीद हमेशा रहती है। चलिए, आपको जब भी chsl की बातें सुनने को मिले तो आप समझ जाइएगा <clears throat> कि chsl के थ्रू जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको जो पोस्ट मिलेंगी वो जेएसए मिल सकती है, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट, या फिर एलडीसी मिल सकती है, लोअर डिवीजन क्लर्क, जो कि एमटीएस वाले बच्चे जब Promotion लेते हैं तीन साल के बाद तो वो एलडीसी बनता है। एलडीसी की जगह अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो आप शॉर्टिंग असिस्टेंट की पोस्ट को भी आप प्रीफर कर सकते हैं, या फिर डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी कि डीईओ की भी आपको जो पोस्ट मिलती है।
कुल मिलाकर के चारों ही पोस्ट आपकी व्हाइट कॉलर जॉब है। White collar job simply means that clerical work है, डेस्क जॉब है। और यहाँ पर सबसे अच्छी बात chsl की ये रहती है कि यहाँ पर आपकी कोई फिजिकल स्टैंडर्ड या फिर फिजिकल क्राइटेरिया आपका नहीं होता है। आपने केवल और केवल अपना रिटन टेस्ट क्वालिफाई करना है, प्री प्लस मेंस, और बाकी आपको फॉर्मेलिटीज पूरी करने के बाद आप इजीली chsl के थ्रू अपना करियर स्टेबल कर सकते हैं। बहुत रेस्पेक्टेड जॉब है, अच्छी जॉब है, ठीक है, बढ़िया रेस्पेक्टेड यहाँ पर आपको सैलरी मिलती है, जॉब जो है बिल्कुल स्टेबल होती है। और सबसे अच्छी बात व्हाइट कॉलर जॉब है, यानी कि आपकी क्लर्कियल जॉब है, तो यानी कि आपको मंडे टू फ्राइडे काम करना होता है। अगर कुछ एलिजिबिलिटीज की बात कर लूं तो आपकी एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, दैट इज आपकी एज मिनिमम 18 इयर्स होनी चाहिए, मैक्सिमम आपकी 27 इयर्स होनी चाहिए। इसमें आपको कुछ एज रिलैक्सेशंस भी मिलते हैं जिन पर मैं आपसे बात करने वाला हूं। अगर क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपका ट्वेल्थ पास होना कंपलसरी है। यहाँ पर आपसे ग्रेजुएशन की डिमांड नहीं की जाती, ग्रेजुएशन की डिमांड आपसे की जाती है सीजीएल सीपीओ के लिए। वेल, थोड़ा सा और आगे मूव ऑन करता हूं। जैसे कि मैं अभी एज रिलैक्सेशन की बात किया था, तो जो एससी और एसटी कैटेगरी के बच्चे होते हैं उनको थ्री इयर्स, ओबीसी वालों को मतलब एससी एसटी वालों को पाँच साल, ओबीसी वालों को three years, P W B D या फिर अनरिजर्व्ड वालों को टेन ईयर्स, या फिर पी डब्ल्यू बी डी या फिर ओबीसी। आप जैसी नोटिफिकेशन बढ़िया से पढ़ेंगे आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। एक्स सर्विसमैन के लिए भी आपने यहाँ पर बिल्कुल क्लियरली देखा, मैंने मेंशन भी किया कि three years after deduction of the military service rendered from the actual age as on the closing date. चलिए आप नोटिफिकेशन थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लीजिएगा तो आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन को भी बढ़िया से समझ पाएंगे। वेल, थोड़ा सा बात करते हैं Exam Pattern के बारे में, क्योंकि सबसे पहला जो यहाँ पर पड़ाव आपका रहने वाला है वो होगा आपका प्री एग्जाम को लेकर के, यानी कि प्री एग्जाम होगा जो कि बिल्कुल हूबहू सीजीएल की ही तरह होगा, सीजीएल के ही पैटर्न पर होगा, सीजीएल जितने ही टाइम में होगा, सीजीएल जितने ही क्वेश्चंस के साथ में आपको देखने को मिलेगा। यानी कि जब जब आप सीजीएल की प्री की बात करें या फिर chsl के प्री की बात करें, बात एक ही है, ठीक है। chsl का जो प्री होता है वहां पर आपको 25, 25, 25 एंड 25 क्वेश्चंस मिलते हैं हर एक सब्जेक्ट से। टोटल आपको 100 क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। हर एक क्वेश्चन आपका टू मार्क्स कैरी करता है, यानी कि 50, 50, 50 एंड 50 मार्क्स, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चंस 200 मार्क्स कैरी कर रहे होते हैं। टाइम आपको वन आवर का दिया जाता है और जो बच्चा फिजिकली डिसेबल है या फिर P W B W D category से आता है उसको 80 मिनट्स का टाइम यहाँ पर जो दिया जाता है। यानी कि एक घंटे में आपने 100 क्वेश्चन सॉल्व करने, हर एक सब्जेक्ट के 25-25 क्वेश्चन। नेगेटिव मार्किंग आपकी वन बाई फोर्थ की रहेगी, यानी कि अगर आप सही क्वेश्चन करते हैं तो आपको टू मार्क्स मिलेंगे और यदि आपने क्वेश्चन गलत किया तो पॉइंट फाइव जीरो यानी कि आधा मार्क्स आपका डिडक्ट कर लिया जाएगा। तो सावधानी से खेलना है, तुक्केबाजी जो हम करते हैं, जो तुक्के लगाते हैं उन पर थोड़ा सा कंट्रोल करना है। अब ये जो आपका प्री एग्जाम है ये सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, यानी कि जो आपके प्री एग्जाम में आपने मार्क्स मार्क्स स्कोर किए वो आपके मेरिट में काउंट नहीं किए जाएंगे, मेरिट में कवर नहीं किया जाएंगे। आपको केवल इसे क्वालिफाई करना है। असली लड़ाई आपकी आती है मेंस में, और मेंस के अंदर आपको जो है पूरा मेंस का एग्जाम दो सेक्शन में बटा दिखेगा, section first, section second. Section first आपका मॉड्यूल फर्स्ट, मॉड्यूल सेकंड, जिसमें कि आपको मैथ्स और रीजनिंग मिलेंगे, दोनों के आपको तीस तीस क्वेश्चन मिलेंगे। हर क्वेश्चन आपका तीन मार्क्स कैरी करेगा, यानी कि टोटल आपके sixty questions and one hundred eighty marks, जिसके लिए आपको कितना टाइम मिलेगा, एक घंटे का टाइम मिलेगा, जो कि I think enough है। वहीं पर फिर आपका सेक्शन सेकंड के अंदर भी आपको मॉड्यूल फर्स्ट, मॉड्यूल सेकंड देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको इंग्लिश और जीके देखने को मिलेगी, यानी जनरल अवेयरनेस। यहाँ पर मजे की बात यह है कि आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस तो अभी भी साठ ही मिलने वाले हैं, लेकिन इंग्लिश के क्वेश्चन आपके होंगे फोर्टी और जीके के आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं ट्वेंटी, यानी ट्वेंटी फोर्टी, यानी कि टोटल सिक्सटी क्वेश्चन। और मार्क्स अभी भी आपके कितने होंगे, वन हंड्रेड एट्टी मार्क्स। टोटल आपको टाइम कितना मिला, एक घंटे का मिला। यानी कि अगर मैं आपसे बात करूं तो आपको दो घंटे में अपने जो है ये अपने एक सौ बीस क्वेश्चन सॉल्व आपने कर देना है। वहीं पर आपको सेक्शन थर्ड में देखने को मिलता है मेंस के अंदर। सेक्शन थर्ड के अंदर मॉड्यूल फर्स्ट कंप्यूटर नॉलेज होगी, जो कि आपका क्वालिफाइंग नेचर का होगा। फिफ्टीन क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, हर क्वेश्चन थ्री मार्क्स का होगा, फिफ्टी फाइव मार्क्स आपको मिलेंगे। फिफ्टीन मिनट्स आपको दी जाएंगे। कंप्यूटर क्वालिफाई करना कंपलसरी है, मैंडेटरी है, ऑब्लिगेटरी है, इंपेरेटिव है, ठीक है। इसको आप डिनाई नहीं कर सकते। इसमें आप अगर डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं तो आपकी मेरिट में चाहे आप तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ मार्क्स मिले तो भी आप डिस्क्वालीफाई ही रहेंगे। और एक गजब की बात, आपकी जो फाइनल मेरिट बनने वाली है वो आपकी इन्हीं तीन सौ साठ मार्क्स में से जो आप मार्क्स स्कोर करेंगे उसके बेसिस पर बनेगी, ठीक है। ध्यान रखिएगा इस चीज को भी आप, ठीक है। जितने आप मार्क्स स्कोर करेंगे प्लस फिर आप जो अपनी पोस्ट प्रेफरेंस डालेंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको डीईओ, एलडीसी जो भी आप देखते हैं वो आपको जो बेटा पोस्ट मिलने वाली है। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। I hope आपको Exam Pattern क्लियर हो गया। अब Exam Pattern होती है सबसे मेन चीज आपके लिए आती है बेटा रिवीजन, और रिवीजन से भी मेन चीज आता है कि बेटा सिलेबस क्या है। आप बढ़िया से एक बार सिलेबस पर नजर मार लें। ये बिल्कुल आपके सामने अपडेटेड सिलेबस मैं लेकर के आया हूं एज पर योर नोटिफिकेशन। आपका रीजनिंग का सिलेबस आपके सामने है, आप जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बारे में ज्यादा डिटेल में बात करने की I think मुझे कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है जी। आपको इन सभी टॉपिक्स को बढ़िया से कवर करना है, देन बहुत प्रैक्टिस करनी है और देन इनका बार बार रिवीजन करना है। बात करता हूं इंग्लिश की। अगर मैं इंग्लिश की बात करूं, इंग्लिश का सबसे मेन रोल रहने वाला है आपके chsl में, क्योंकि आपको मालूम है मेंस के अंदर फोर्टी क्वेश्चंस हैं और प्री के अंदर आपके ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस हैं, यानी कि कहीं तो डोमिनेंट रोल में अपनी इंग्लिश यहाँ पर देखने को मिलती है, सीजीएल हो या फिर आपका chsl हो। तो आप देखेंगे यहाँ पर एरर्स हो गए, फिलअप्स हो गए, सिनोनिम एंटोनिम्स हो गए, होमोफोन्स हो गए, स्पेलिंग्स हो गई, आपके इडियम्स फ्रेजेस हो गए, वन वर्ड्स हो गए, इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस हो गए, वो इस हो गया आपका एक्टिव पैसिव, आपका नरेशन हो गया, सफलिंग्स ऑफ सेंटेंस पार्ट्स हो गया, यानी कि पीक्यूआरएस की बात हो रहा है, ठीक है, वही बात सेंटेंस इन अ पैराग्राफ हो गया, क्लोज पैसेज हो गया और आपका कॉम्प्रिहेंशन पैसेज हो गया, यानी कि कंप्लीट इंग्लिश आपसे जो है पूछी जाती है। आपने बढ़िया से इंग्लिश पर अपना काम करना है, because without English you can't imagine your selection in SSC. चलिए कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आपका सिलेबस आपके सामने आ गया। स्क्रीनशॉट लेने की आवश्यकता हो तो जल्दी से ले लीजिए, मैं साइड हो गया हूँ। वेल, बात करते हैं थोड़ा सा कुछ मैथ्स के सिलेबस के बारे में। ये मैथ्स का आपके सामने बिल्कुल डिटेल्ड सिलेबस में लेकर के आ चुका हूँ हर एक टॉपिक का, चाहे नंबर सिस्टम हो, फंडामेंटल अर्थमेटिक हो, आपका मेंचुरेशन हो, अलजेब्रा हो, जियोमेट्री हो, ट्रिग्नोमेट्री हो या फिर स्टेटिकल चार्ट्स हो, इन सभी को आपको बढ़िया से तैयार कर लेना है। ठीक है, तो ये आपके पास में सिलेबस हो गया। जीके का सिलेबस मैं लेकर के आया नहीं, क्योंकि जीके अपने आप में लिमिटलेस है, आप नोटिफिकेशन में देखेंगे तो आपको लगभग टॉपिक्स मिल जाएंगे। वेल, अभी मैंने यहाँ पर एक बात लिखी थी आपके लिए बेटा, सैलरी और प्रमोशंस। तो आप यहाँ सबसे गजब की बात सीखो, जैसे ही आपकी थ्री ईयर की सर्विस कंप्लीट होती है after selection, after joining, then three years के बाद आपको डिपार्टमेंटल एक एग्जाम से जो गुजरना होता है। अगर आप वो डिपार्टमेंटल एग्जाम क्वालिफाई कर जाते हैं, प्लस थ्री इयर्स की आपकी जो प्यारे बच्चे सर्विस हो चुकी है, तो फिर आपका जो पे लेवल है, जो आपका पे बैंड है, वो बढ़ जाता है। जैसे कि अगर मैं आपसे एलडीसी की बात करूं, अगर मैं आपसे एलडीसी की बात करूं, मान के चलते हैं आपने एलडीसी से अपने करियर की शुरुआत की, ठीक है, एलडीसी सबसे एक तरीके से मिनिमम, एक तरीके से कह सकते हैं लोएस्ट पोस्ट है जो आपको मिलती है chsl के द्वारा। तो यहाँ पर जो आपका पे लेवल होता है वो आपका कितना होता है, उन्नीस हज़ार नौ सौ। अगर आप एमटीएस से ज्वाइन करते हो तो वहां पर आपका पे लेवल होता है अट्ठारह हज़ार, ठीक है, अट्ठारह हज़ार रुपये से ज्वाइन करते तो इसी पे आपका डीए हो गया, टीपीटी अलाउंस हो गया, एचआरए अलाउंस हो गया, वो सारे काउंट होते। फिर कुछ गवर्नमेंट की रिकवरीज मतलब डिडक्ट हो जाती है, जैसे कि गवर्नमेंट सीजीएचएस कार्ड के लेती है और कुछ आपके अलग छोटे मोटे टैक्सेस वगैरह डिडक्ट करने के बाद में अगर आप अट्ठारह हज़ार से ज्वाइन करते हो तो लगभग आपकी सत्ताईस से उनतीस हज़ार रुपये इन हैंड सैलरी पड़ती है, जो एमटीएस वाले बच्चों की होती है। लेकिन आप chsl से ज्वाइन करेंगे तो आपको उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये पर आपको जो अपना टीपीटी अलाउंस, डीए, एचआरए सब कुछ मिलेगा। तो उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये से लेकर के आपका तिरसठ हज़ार दो सौ रुपये तक का आपका जो बेटा पे स्केल रहने वाला, पे बैंड रहने वाला है। तो कुल मिलाकर के अगर मैं आपसे बात करूं तो लगभग आपकी चौंतीस हज़ार से और सैंतीस हज़ार के बीच में आपकी जो सैलरी इन हैंड आपको मिल जाएगी जब आप अपना जो सिलेक्शन लेते हैं chsl के द्वारा। अगर आप जैसे की बात करते हैं जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की, तो यहाँ पर भी आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ का पेमेंट रहता है। अगर आप यहाँ पर पीए की पोस्ट पर जाते हो तो यहाँ पर पच्चीस हज़ार पाँच सौ का पेमेंट लगता है आपका। सोर्टिंग असिस्टेंट पर जाते हो ये पच्चीस पाँच सौ की पोस्ट पर, डीईओ की आपकी एंट्री करोगे तो ये आपकी हो गई। तो इस तरीके से आपका पेमेंट रहता है, ठीक है जी। पे लेवल सेकंड लगता है, इन पे फोर्थ लगना शुरू हो जाता है। तो आपको इन सारी चीज़ों को ध्यान रखना होगा। ये जब आप डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर लेंगे तो आपको और बढ़िया से चीज़ें समझ में आने लग जाएंगी। हालांकि मैंने काफ़ी सारे शॉर्ट्स अपने जो ऐसे किए जिनमें कि मैंने सैलरी स्लिप के साथ में आपको डिटेल में सारी चीज़ें समझाई हैं। तो I hope इस पर तो ज़्यादा बात करने की जरूरत हमें है नहीं। आप सीधा याद रखो chsl से ज्वाइन करेंगे तो लगभग पैंतीस हज़ार रुपये सैलरी अपने हाथ में आ जानी है, ठीक है दोस्तों।
अब बात करता हूं सबसे मेन बात, जैसे कि मैंने लिखा भी था अपनी थंबनेल पर, Strategy क्या होनी चाहिए, आखिरकार how to prepare, हम कैसे प्रिपेयर करें कि अब की बार हम अपने एग्जाम को फोड़ दें। क्योंकि आप में से ऐसे बहुत से बच्चे वो भी होंगे जो कि कई बार अपने SSC के डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में बैठ चुके हैं, लेकिन बैक टू बैक सफलता उनको मतलब असफलता का सामना करना पड़ा। तो अब क्या करें दोस्त, ध्यान से कुछ तीन पॉइंट्स देने जा रहा हूं। गुरु मंत्र कह लो, गुरुवाणी कह लो, ब्रह्मास्त्र कह लो, जो आप कह सकते हैं आप वो कह सकते हैं। इन तीनों पॉइंट्स को ध्यान से समझना। First is our practice regularly. ये बात जितनी बोली जानी आसान है ना, उससे कहीं ज्यादा इंप्लीमेंट कर पाना टफ है इसको। ये मोस्ट डिफिकल्ट टास्क है एक स्टूडेंट के लिए, प्रैक्टिस रेगुलरली। हम रेगुलर ही तो नहीं है। आप सोच के देखिए, अगर कोई भी टीचर रेगुलर ना रहे तो क्या कोई टीचर अपना सिलेबस कंप्लीट करा पाए? कंप्लीट करा पाए तो साल दो दो साल लग जाए हमको अपना सिलेबस कंप्लीट करा पाने में। हम सिलेबस कंप्लीट क्यों करा जाते हैं? क्योंकि हम रेगुलर होते हैं, हमें पंक्चुअलिटी हमारे अंदर मतलब मेंटेन हो चुकी होती है कि अगर हमें इस टाइम पे क्लास लेनी है तो लेनी है। जैसे कि अगर आप अपनी इंग्लिश अच्छा करना चाहते हैं तो आप डेली सुबह ग्यारह से बारह मेरे साथ में जुड़ सकते हैं। आपके लिए मैं इंग्लिश बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर पढ़ा रहा हूँ। या फिर डेली रात को भी आप मेरे साथ आठ से नौ बजे मिल सकते हैं, वहाँ भी बहुत अच्छी इंग्लिश आपको मैं क्लियर करता हूँ। तो ये फैक्टर आपको अपने अंदर प्यारे बच्चे मतलब डेवलप करना ही पड़ेगा कि you have to practice regularly, and you if you can't if you can't practice regularly, I think <clears throat> you will not get your desired post, desired results and other things. Well, regular practice is crucial, most important for SSC exams. किसी भी एग्जाम की आप बात कर रहे हो तो रेगुलर प्रैक्टिस आपके लिए बेटा जी मस्ट है। Next, it is also most important key factor of your selection. Know your syllabus. 90% बच्चे पढ़ रहे हैं, SSC की तैयारी कर रहे हैं, मैथ्स में लगे पड़े हैं, अर्थमेटिक अर्थमेटिक अर्थमेटिक, एडवांस कभी देखा ही नहीं उठा करके, इंग्लिश में लगे पड़े हैं, ग्रामर ग्रामर ग्रामर, कभी पीक्यूआरएस पर बात की ही नहीं, कभी स्पेलिंग्स पर बात की ही नहीं, कभी क्लोज टेस्ट को उठा के ही नहीं देखा। तो my dear students, आपको ध्यान ये रखना है कि सबसे मेन चीज आपको अपना सिलेबस बढ़िया से मालूम होना चाहिए, और इवन if आपको सिलेबस के अंदर भी चैप्टर वाइज चीजें क्लियर होनी चाहिए, उसके अंदर भी टॉपिक वाइज आपको चीजें क्लियर होनी चाहिए कि भाई इस चैप्टर के अंदर जो इतने टॉपिक्स हैं इससे क्वेश्चन पुटअप होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पुटअप नहीं होते। क्योंकि जिस दिन आपको ये पता चल गया ना पढ़ना क्या है, समझ लीजिए आप अपने सिलेक्शन के द्वार पर पहुंच चुके हैं। Get a clear understanding of the sub, uh, syllabus for each section of the exam. Analyze the topics and subtopics that are important and prioritize your preparation accordingly. Notice कीजिएगा बात को, एनालाइज करना है आपको अपने टॉपिक्स को, सब टॉपिक्स को जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, और उसी अकॉर्डिंग अपनी फिर प्रायोरिटी सेट कीजिए, उनको प्रायोरिटाइज कीजिए आप अपनी प्रिपरेशन के दौरान। अदरवाइज बच्चे पढ़े जा रहे हैं पढ़े जा रहे हैं, लेकिन बेटा भीड़ में दौड़ने से शायद आपको वो नहीं मिल पाएगा जिसके लिए आप बने हैं। तो बेटर ये रहे थोड़ा सा अपने आप से भी टॉक कर लिया करें।
And the most important is create a study plan. अब मैंने ये बात आपके सामने ऐसी बोली जो आपने ना जाने कितनी बार तैयार किया होगा। ऐसी बात नहीं आज आप पहली बार मुझे देख करके स्टडी प्लान तैयार करोगे कि अच्छा छः बजे उठना है, आठ बजे तक पढ़ना ही भैया, ये आप पहले भी कई बार कर चुके हैं। लेकिन मैं बता दूं, अगर आप पहले कई बार कर चुके हैं और आप असफल हो चुके हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि अब ये फॉर्मूला बेकार हो गया, अब इस फॉर्मूले से आपको रिजल्ट ही नहीं मिल सकता। आप एक बार फिर से अपना स्टडी प्लान जो क्रिएट कीजिए बढ़िया सा, और ध्यान रखें develop a well structured study plan that covers all the subjects. ध्यान ये रखना है कि आपको वेल स्ट्रक्चर्ड स्टडी प्लान बनाना है जिसमें कि आप हर एक सब्जेक्ट को, टॉपिक को सिस्टमेटिकली कवर कर रहे हो। एलोकेट स्पेसिफिक टाइम, अपना एक स्पेसिफिक टाइम जो है स्लॉट डिसाइड करो, स्पेसिफिक टाइम स्लॉट हर सब्जेक्ट के लिए, और इंश्योर करो कि आप प्रॉपर रिवीजन भी कर रहे हो नहीं कर रहे, क्योंकि अगर ये तीन फैक्टर्स आपने अपने जीवन में अप्लाई किए तो मैं मानता हूं कि आप काफी हद तक अपने सिलेक्शन के द्वार पर पहुंच चुके होंगे। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी होंगी। I hope आपको बातें मेरी समझ में आ रही है। वेल, थोड़ा और आगे बढ़ता हूं। अगर कोई बच्चा ये चाहता है कि सर सब कुछ ठीक है लेकिन हमने तो अभी तक सिलेबस भी कंप्लीट नहीं किया, हम तो फर्स्ट टाइम इंग्लिश पढ़ रहे हैं, फिर हमारे सर कुछ सब्जेक्ट्स अभी भी वीक है, हमारा मैथ्स अच्छा बन जाता है लेकिन हमसे सर इंग्लिश नहीं होती, सर इंग्लिश अच्छी हो रही है, रीजनिंग और हमारी जो जीके कवर नहीं हो पा रही, तो प्यारे बच्चे आपके लिए हमारी टीम भी हेल्प करने को तैयार है। आप चाहें तो हमारे एकलव्य बैच में जुड़ सकते हैं जो कि अभी सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल से यानी कि आज से जो शुरू हो रहा है। पूरी टीम आपके साथ में मेहनत करेगी और इस बैच के अंदर आपकी प्रैक्टिस को भी ध्यान में रखते हुए हमने 786 टेस्ट सीरीज भी आपके लिए बेटा एक तरीके से अलॉट की है, जो कि आपके टॉपिक वाइज है, चैप्टर वाइज है, ठीक है। प्लस 180 आवर्स की आपकी लाइव इंटरेक्टिव क्लास होगी जिसमें आपको डाउट रूम की फैसिलिटी मिलेगी। आप अपनी क्लास के बाद में अपनी सेम रेस्पेक्टेड फैकल्टी से बात कर सकते हैं, आप जो उनसे अपने डाउट शेयर कर सकते हैं, ठीक है। स्पेशली मैथ्स और रीजनिंग के अंदर हर दिन आपको जो लास्ट में क्लास के ओवर होने के बाद 15 मिनट्स का टाइम दिया जाएगा जिसमें कि आप टीचर से डायरेक्ट वहीं पर इंटरेक्ट कर सकते हैं, कॉल पर भी और वो, हाँ, वीडियो कॉल पर भी, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये सारी फैसिलिटी हमने आपको दी है और I think इसकी प्राइस लगभग ग्यारह सौ रुपये हमने रखी है, ठीक है जी। तो ग्यारह सौ रुपये में आपको ये सब कुछ मिल जाएगा। कब? जब ये कूपन कोड आप यूज़ कर लेंगे। तो अगर आप मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं और आपको ऐसा लगता है कि भाई मुझे एक बार पढ़ लेना चाहिए तो आप अपने साथ जुड़ सकते हैं, ठीक है जी। वाई सेवन नाइन्टी फाइव आपका कूपन कोड रहेगा। आप अड्डा स्टोर पर जाएंगे, कूपन कोड आपको ऑप्शन देगा एक कूपन कोड का, तो जैसे आप ये कूपन कोड यूज़ करेंगे तुरंत आपको इसका डिस्काउंट वाला प्राइस मिल जाएगा। एक तो बात हो गई आपके सामने। ये कोई बच्चा ये चाहता है कि सर मुझे तो अपने आप को बहुत बढ़िया कॉम्पिटेंट बनाना है, एडेप्ट बनाना है हर सब्जेक्ट के अंदर, तो फिर उन सभी के लिए प्यारे बच्चे इसका एक बड़ा सब्सक्रिप्शन होता है, वो केवल chsl का सब्सक्रिप्शन था। बड़े सब्सक्रिप्शन का मतलब है हमारे ssc महापैक में आप हमारे साथ आ सकते हैं, जिसमें कि आपको CGL, CHSL, MTS, CPO, GD, GHT plus Delhi police, हर एक एग्जाम की सभी क्लासेस हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करा देते हैं, जिसमें कि आपको 2000 घंटे की लाइव क्लासेस, 6344 टेस्ट सीरीज, 1853 ई बुक्स यानी कि बुक्स की पीडीएफ्स, एंड साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट आपको नौ हज़ार आठ सौ तिरपन रिकॉर्डेड वीडियोस, यानी कि नौ हज़ार आठ सौ तिरपन घंटे के रिकॉर्डेड वीडियोस। आप बोलेंगे क्या सर इतना सारा कंटेंट एक बच्चा कवर कर सकता है? मैं बोलूंगा नेवर, कभी नहीं कवर कर पाएगा। तो इतना क्यों दिया? उसकी वजह है, सपोज that आपने हमारी टीम के साथ में एकलव्य बैच में जुड़ करके मेहनत की, आपको इंग्लिश अच्छे समझ में आ गई, आपको मैथ्स अच्छे समझ में आ गया, लेकिन आपको जीके के अंदर जियोग्राफी समझ में नहीं आई, मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल। अब आप जियोग्राफी तैयार करने के लिए तो दोबारा फिर से कोई बैच खरीदेंगे नहीं ग्यारह बारह सौ रुपये दे करके, या फिर सपोज that आपको इंग्लिश में वोकैब समझ में नहीं आई तो आप केवल वोकैबुलरी के लिए दोबारा बैच थोड़ी ना खरीदेंगे। बच्चा इतना अपने आप को मोटिवेट ही नहीं कर पाता, इतना अपने ऊपर इन्वेस्ट कर ही नहीं पाता कि वो छः छः बैच खरीद ले। तो फिर हमने आपकी इन सभी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए एक ही ऐसा बैच बना दिया जिसमें आपको हर एक सब्जेक्ट के, हर एक टीचर के सभी बैचेस मिलेंगे, प्लस जितने भी हमारे लाइव बैचेस आएंगे वो भी आपको मिलेंगे। तो आप बेटा इसमें भी अपने साथ में जुड़ सकते हैं। यहाँ पर आपको फिर से सेम कूपन कोड यूज़ करना है। अगर आप ये कूपन कोड यूज़ करते हैं तो इसकी प्राइस आपको मिलेगी लगभग अट्ठाईस सौ रुपये के आसपास, लेकिन ये अट्ठाईस सौ रुपये में आपको A to Z one to all सब कुछ मिल जाता है। ये आपका वन स्टॉप सोल्यूशन होता है। आपको सभी टीचर्स की क्लासेस, सभी टेस्ट सीरीज, सभी ई बुक, सभी recorded classes A to Z हर एक एग्जाम के लिए आपको मिल जाती है। तो अगर आपका टारगेट सिर्फ chsl नहीं है, आपका टारगेट है कि जब सी जी एल आएगा मैं सी जी एल भी दूंगा, आगे चल के जी डी आएगा हम जी डी भी देंगे, समझ रहे हैं। आपका स्टेनो आएगा आप स्टेनो भी देंगे, आगे चल के एम टी एस आएगा आप एम टी एस भी देंगे। तो अगर आपका सपना है कि आप हर जगह अपने आप को बढ़िया से हर कसौटी पर खरा उतारना चाहते हैं तो फिर आपके लिए अपना महापैक भी एक अच्छा सॉल्यूशन है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो बेटा भाई seven ninety five coupon code use आप कर सकते हैं। इसके साथ में एक सॉल्यूशन आपके लिए मैंने और भी तैयार किया हुआ है कि कोई बच्चा चाहता है कि सर मुझे इंग्लिश का समाधान दो, क्योंकि SSC बगैर इंग्लिश के इम्पॉसिबल है सोच पाना भी। तो इंग्लिश का समाधान आपके लिए प्यारे बच्चे ये है कि आपके लिए मैंने खुद से अपने हाथ से कंप्लीट इंग्लिश ग्रामर के नोट्स तैयार किए हैं जो कि बिल्कुल बढ़िया से हैंड रिटन है। ठीक है, आप देख सकते हैं ये रहे आपके हैंड रिटन नोट्स। पूरी ग्रामर मैंने अपने हाथ से बिल्कुल साफ साफ एक एक शब्द को जो है लिखा हुआ है और इसी अंदाज में लिखा है जिस अंदाज में आप लिखते हैं। तो यहाँ से आपका टाइम और एनर्जी दोनों चीज़ें बचेंगी। और ग्रामर के साथ साथ बेटा जी हमने अपनी एक बुक तैयार की है मैंने, जिसको तैयार करने में मुझे तीन साढ़े तीन साल का समय लगा। इस बुक के अंदर हर ग्रामर के चैप्टर के आपको पहले बेसिक क्वेश्चंस 25, फिर एवरेज क्वेश्चंस, फिर एडवांस क्वेश्चंस, फिर मिसलिनियस, फिर मिसलिनियस, फिर मिसलिनियस और फिर प्रीवियस ईयर चैप्टर के अंदर आपको मिलता है उस चैप्टर से रिलेटेड। यानी कि हर चैप्टर के लगभग 400 से 500 क्वेश्चन मिनिमम आपको मिल जाते हैं। हर क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन आपको हिंदी में मैंने दिया है, क्योंकि मुझे मालूम है कि majority of students are related to our Hindi background and from rural rural areas.
So this book is our bilingual book, जिसमें कि लगभग एक्सप्लेनेशन आपको मैंने किसमें दी हुई है, हिंदी में दी हुई है। आपको पूरी वोकैब इसमें मैंने दी हुई है, ट्री मेथड से, रूट वर्ड से, डे वाइज टेक्निक से, पूरा कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन दिया हुआ है, सब कुछ ए टू जेड आपको दिया हुआ है। और सबसे अच्छी बात, जैसे आपका सिलेबस कंप्लीट होता है तो 61 पेपर्स भी मैंने आपके लिए इसमें इंक्लूड किए हैं। तो आप अगर इसको कंप्लीट कर लेते हैं तो मैं मानता हूं तो भी आप अपनी इंग्लिश को जो बहुत बढ़िया कर जाओगे प्री प्लस मेंस में, ठीक है ना। ऐसा मत सोचना कि सर ये प्री का मटेरियल मटेरियल नहीं भैया, ये प्री प्लस मेंस का मटेरियल है। तो आप अगर इसको लेना चाहते हैं तो बेटा बुक्स वाली कैटेगरी में जाइएगा अड्डा स्टोर पर, वहां पर बुक्स की कैटेगरी में जाने के बाद ये कूपन कोड आप यूज करना Y seven ninety five S, और आप इसको भी आसानी से ऑर्डर कर सकते हैं। कोई बच्चा चाहता है कि सर मैं फ्लिपकार्ट से लेना चाहता हूँ, तो प्यारे बच्चे फ्लिपकार्ट पर जाकर के आप सर्च कीजिएगा शानू सर इंग्लिश। क्या सर्च करना दोस्त मेरे, शानू सर इंग्लिश। जैसे ही आप सर्च करेंगे तुरंत आपको प्यारे बच्चे फ्लिपकार्ट पर भी ये मिल जाएगी, ठीक है ना। फ्लिपकार्ट से ऑर्डर कर दो, कैसे भी अच्छा लगे, जो भी आपको ठीक लगे वो आप कीजिएगा, ठीक है। अगर अड्डा स्टोर से आप ऑर्डर कर रहे हो तो बेटा कूपन कोड यूज जरूर कर लेना, ठीक है जी। आपको मैंने लगभग सारी बातें बताई, एक बात और छूट गई। अगर कोई बच्चा सिर्फ वोकेबलरी से डरता है तो बेटा वोकेबलरी का भी हमने एक सोल्यूशन निकाला, अल्टीमेट इंग्लिश वोकेबलरी बुक। इसमें क्या है बेटा, ये पॉकेट साइज की बुक है, हर एक चीज को मैंने बढ़िया से कवर किया, ट्री मेथड से, रूट वर्ड से, और डे वाइज पूरा पैटर्न इसमें मैंने दिया है। और इसमें मैंने लिखा भी है ओनली 45 डेज डेली 45 मिनट्स, यानी कि अगर आप 45 दिनों तक केवल 45 मिनट भी इस बुक को दे दिए तो भी आपकी पूरी वोकेबलरी बिल्कुल खत्म हो जाएगी, क्योंकि इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं आपके, और आपको इसमें बिल्कुल लेटेस्ट वोकेबलरी मिलती है। पूरे ईडियम्स को बाइफरकेट किए हुए पैंसठ कैटेगरी में ईडियम्स को मैंने इसमें बांटा हुआ है, जैसे फिश वाले ईडियम्स सारे अलग, हॉर्स वाले अलग, कलर वाले अलग, फेस्टिवल वाले ईडियम अलग, मैन वाले अलग, वीमेन वाले अलग, तो हर तरह का ईडियम आपको अलग अलग मिलेगा। पूरा एंटोनिम सिनोनिम इसमें ट्री वाइज आपको मिल जाएगा, और फिर ट्री मेथड के बाद में डे वाइज आपको मिलता है। तो यानी कि ये भी आपके लिए वन स्टॉप सोल्यूशन प्रूव होगी वोकेबलरी के लिए। 404 पेज की बेटा बुक है। अगर आप इसको भी ऑर्डर करना चाहते हो तो फ्लिपकार्ट पर भी शानू सर इंग्लिश लिखेंगे तो आपको बुक मिल जाएगी, आप ढूंढ लेंगे आराम से। और अगर अड्डा स्टोर से करना चाहते हो तो बेटा Y seven ninety five S coupon code आप यूज़ करके अड्डा स्टोर से भी इसे ऑर्डर कर सकते हैं। अड्डा स्टोर से जब आप इसे ऑर्डर करेंगे तो बेटा आपको इसकी पीडीएफ भी मिलेगी, ठीक है ना। आपको इस बुक की प्यारे बच्चे पीडीएफ भी मिल जाएगी, ठीक है। जो आपका मैंने कोर्सेज बताए थे उनके लिए आपके पास में क्या ऑप्शन है बेटा, Y seven ninety five coupon code को यूज़ कीजिएगा, और जो मैंने आपको अपने बुक्स के लिए कूपन कोड दिया है वो क्या बेटा, Y seven ninety five S. I hope आपको अब CHSL से रिलेटेड कोई भी क्वेरी नहीं रही। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं आपके कमेंट्स में पक्का रिप्लाई जरूर दूंगा, ठीक है प्यारे दोस्तों। Bye bye, take care, all the very best, go for victory and do your best. जय हिंद दोस्तों।